दोस्तों Facebook Ads Course के इस वीडियो में आज हम आपको पिक्सल सेटअप करना सिखाएंगे। पिक्सल, अगर आपको अपने एड्स को ट्रैक करना है, आपको अपनी वेबसाइट में जो ट्रैफिक आ रहा है, कन्वर्जन्स आ रहे हैं, उनको ट्रैक करना है, तो आपको पिक्सल सेटअप करना मैंडेटरी है, ज़रूरी है। बिना इसके आप सक्सेसफुली फेसबुक एड्स चलाना, रीमार्केटिंग करना, अपने एड्स को स्केल करना, कन्वर्जन्स को ट्रैक करना, कन्वर्जन्स ग्रो करना, ऐसे बहुत सारी चीज़ें नहीं कर सकते। तो अगर हम फेसबुक एड्स सिखा रहे हैं और आपको अच्छे से सीखना है तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स में से एक है। अगर पिक्सल आप लगा रहे हैं तो आपको ये भी इंश्योर करना पड़ता है कि पिक्सल प्रॉपर तरीके से लगा है कि नहीं लगा, ट्रैकिंग हो रही है कि नहीं हो रही। तो वो सब कुछ आप ये सब चीज़ें स्टेप बाय स्टेप इस कोर्स के अंदर अपकमिंग वीडियोस में सीखोगे। तो आज का हमारा इस वीडियो का मकसद है कि हम आपको पिक्सल कैसे, आप एक लाइव वेबसाइट में मैं आपको पिक्सल सेटअप करके दिखाऊंगा प्रैक्टिकली। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे, उन स्टेप्स को फॉलो करोगे, तो आप भी ईजिली अपनी वेबसाइट में पिक्सल सेटअप कर सकते हो सेम प्रोसेस से। तो आगे बढ़ते हैं। आप जैसे कि अभी कंप्यूटर स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास, मैं अभी मेटा बिजनेस सूट अकाउंट के अंदर हूँ। यहाँ पर मैं ऑल टूल्स पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर जब मैं ऑल टूल्स पे क्लिक करूँगा तो मेरे को इवेंट मैनेजर पे क्लिक करना है। जैसे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इवेंट मैनेजर वो सेक्शन है जहाँ पर हम पिक्सल डाटा इन सब चीज़ों से रिलेटेड अपना सब कुछ अपने फेसबुक एड मैनेजर अकाउंट में देख सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं कनेक्ट डाटा सोर्सेस, ठीक है। तो मेरे को अब क्या है, अपनी वेबसाइट को कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं वेब पे क्लिक करूंगा क्योंकि मेरे को वेबसाइट पे करना है। अगर आपकी ऐप है तो ऐप ऐप पे कर सकते हो, ऑफलाइन डाटा है तो उसके लिए, तो सीआरएम है तो यहाँ से। तो मैं वेबसाइट करनी है तो मैं वेब पे क्लिक करूंगा, नेक्स्ट करूंगा। यहाँ पर दोस्तों मैं हमारा जो नाम है, एक इसको एक डाटा सेट को एक नाम दूंगा। तो मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ एम एफ एजेंसी, ठीक है। एक अभी डमी नाम दे दिया है, क्रिएट करते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर नाम दिया, मैं फर्दर नेक्स्ट स्टेप पे आऊँगा तो मैं यहाँ पर अपनी वेबसाइट डालूंगा। तो जिस वेबसाइट पे मेरे को पिक्सल लगाना है उस वेबसाइट का यूआरएल कॉपी करा, यहाँ पर पेस्ट करा और यहाँ पर नेक्स्ट करूँगा, ठीक है। अब जैसे मैं नेक्स्ट करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो Meta pixel conversion API, Meta pixel only, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे को क्या करना होगा, नेक्स्ट मैं मेटा पिक्सल कन्वर्जन एपीआई पे क्लिक करूंगा। तो यहां पर अभी लोड होने में टाइम ले रहा है ज़रा सा, ठीक है। अब दोस्तों setup with partner integration, setup with conversion API, setup manually, तो मैं सेटअप मैनुअली पे क्लिक करूंगा, ठीक है, क्योंकि मैं आपको अभी मैनुअली प्रॉपर कैसे कोड को कॉपी करना है, वेबसाइट पेस्ट करना है, वो सिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर नेक्स्ट करा तो ये हमें ये पूरा का पूरा इंस्ट्रक्शंस देता है कैसे हमें चीज़ों को करना है। तो यहाँ पर हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब मेरे को क्या है, यहाँ पर व्यू कंटेंट, किस लिए मैं पिक्सल, मेरे को क्या क्या ट्रैक करना है, तो मेरे को कंटेंट, क्या सर्च हो रहा है, add to cart, initiate checkout, ठीक है, परचेज, जो जो मेरे को लगता है कि मेरे को ट्रैक करनी है वो पर्टिकुलर चीज़ें मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। कॉन्टैक्ट, इस तरीके से मैंने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद मैं कंटिन्यू करूँगा। तो जैसे मैं यहाँ पर कंटिन्यू करूँगा तो इवेंट डिटेल यहाँ पर मैं अभी ऐसा कुछ सेलेक्ट नहीं कर रहा हूँ, जो चीज़ें हैं एज it is मैं इधर रहने दूंगा और मैं यहाँ पर कंटिन्यू करता हूँ। कंटिन्यू करने के बाद फिर दोबारा मैं कंटिन्यू करता हूँ। सेंड इंस्ट्रक्शंस, अब ये मेल पे जाए, ठीक है, या मैन्युअली मैं इंप्लीमेंट करूंगा एपीआई को खुद से, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने को मेरे को क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेंड इंस्ट्रक्शंस, हमें मेल वेल पे तो कुछ भेजना नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर फिनिश नीचे लिखा आ रहा है, तो मैं यहाँ पर सीधा फिनिश पे क्लिक करूंगा। जैसे मैंने यहाँ पर फिनिश पे क्लिक करा तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी मेरे पास ऑप्शंस आ रहे हैं, मल्टीपल ऑप्शंस हैं, बट हमें जाना है gather website events from browser activity, ठीक है। तो वेबसाइट में जो जो एक्टिविटीज होंगी वो हमको गैदर करना है, वो डाटा हमको कैप्चर करना है। तो सेटअप मेटा पिक्सल्स पे हमें क्लिक करना है और इंस्टॉल कोड मैन्युअली, ठीक है, हमें कोड खुद मैन्युअली लगाना है, कोई भी हम थर्ड पार्टी या इंटीग्रेशन कोई ऐप यूज नहीं कर रहे। तो इंस्टॉल कोड मैन्युअली पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं करूंगा, अब आप देख लो पिछले साल जब मैं Facebook ads लेकर आया था तब और आपके प्रोसेस में भी काफ़ी चीज़ों का फर्क आ गया है, तो तभी हम latest कोर्स आपके लिए लेकर आते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर कोड आ गया, इसको कॉपी कोड करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हमने कोड को कॉपी करा, वेबसाइट के एडमिन पैनल में जाएंगे तो वर्डप्रेस पे हमारी वेबसाइट बनी हुई है, इसके एडमिन पैनल पे गए। अब यहाँ पर अपीयरेंसेस का ऑप्शन है, यहाँ पर थीम एंड फाइल एडिटर पे क्लिक करूंगा, ठीक है। यहाँ पर हमने क्लिक करा, यहाँ पर क्लिक करने के बाद इधर आप देख सकते हो, इधर यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आता है हेडर का, तो ये हेडर पे हेडर पे हमने क्लिक करा और यहाँ पर हम अपनी फाइल को अपडेट करेंगे हेडर में, ठीक है। तो कहीं पर भी हम अपनी फाइल को हेड में लगा देंगे, ये हेड के बाद कोड को पेस्ट करा, हेड के बीच में लगा दिया, अपडेट फाइल पे क्लिक करा। तो जैसे ही मैंने फाइल को अपडेट करा, यहाँ पर देखिए फाइल एडिटेड सक्सेसफुली आना चाहिए। आपको चेक करना है कि ये सक्सेसफुली अपडेट हुई है या नहीं हुई, वरना वो तब तक अपडेट होगा नहीं, ठीक है। अब जैसे ही मैं वापस इवेंट में गया, ठीक है, तो ये मैंने कोड को तो पेस्ट कर दिया था, अब मैं कंटिन्यू करूँगा, ऑटोमेटिकली एडवांस मैचिंग, ठीक है। यहाँ पर मैंने, हमें कुछ नहीं करना है, हमें बस हमने वहाँ कोड लगा दिया, वहाँ सक्सेसफुल कर दिया, अब इसको आगे करते रहो, गो टू पिक्सल ओवरव्यू। तो दोस्तों एक बारी हम रिफ्रेश कर लेते हैं, ठीक है, पेज को। तो रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं इधर मेरी डाटाबेस में आईडी शो हो रही है, ठीक है, जो मैंने लगाई थी, ठीक है। और बाय चांस अगर रिफ्रेश करने पे शो नहीं हो या आपको कोई दिक्कत आए तो घबराना नहीं है, 24 से 48 घंटे लगते हैं पिक्सल वगैरह अपडेट होने में। बाकी मैं इसका एक और तरीका बता देता हूँ। देखो जैसे कि मेरी वेबसाइट है, तो यहाँ पर ना आप एक एक्सटेंशन क्रोम में लगा लेना, मेटा पिक्सल हेल्पर करके एक एक्सटेंशन आती है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कि मेरी वेबसाइट में कोड लगा है कि नहीं लगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो कोड है ये देखो, ये कोड जो मैंने पिक्सल आईडी लगाई थी ये यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है, मेरे एक्सटेंशन में, मतलब मेरी वेबसाइट में मैंने जो पिक्सल आईडी लगाई थी वो यहाँ पर शो हो रही है। उसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हो वही आईडी जो मैंने लगाई थी, वही कोड मैं आपको दिखा रहा हूँ जो यहाँ पर मैंने लगाया था। हम्म, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वो आईडी है double two seven two four double one, ठीक है। और ये यहाँ पर हमारे इधर मेटा पिक्सल में भी शो हो रही है double two seven two four double one. और ये जो मैंने यहाँ पर आईडी लगाई है इधर जब मैंने पिक्सल ऐड करा तो यहाँ पर भी पूरी की पूरी वही आईडी शो हो रही है मेरी वेबसाइट भी। तो बाकी डाटा आने में ये सब चीज़ें शो होने में 24 से अड़तालीस घंटे लग जाते हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका एकदम शो नहीं हो रहा है तो घबराएं नहीं, 24 से अड़तालीस घंटे वेट करें, ठीक है। और फिर भी ना हो तो एक बार प्रोसेस दोबारा से रिपीट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप ये इन स्टेप्स को फॉलो करके ईजिली पिक्सल को सेटअप कर लोगे अपनी वेबसाइट में और ट्रैक करना शुरू कर दोगे। और अपकमिंग वीडियोज़ में इवेंट सेटअप करना और बहुत सारे एड्स आपको बनाना प्रैक्टिकली सब सिखाएंगे। तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि कुछ मिस ना हो। Thank you.